नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का apniapps चैनल पर। आज के वीडियो में हम देखेंगे कि Dhan का चार्ट यूज़ करके आप scalping कैसे कर सकते हैं। मतलब scalping के लिए आप Dhan के चार्ट को कितने अच्छे से यूज़ कर सकते हैं, बहुत सारे फीचर्स ये प्रोवाइड करता है, वो सारी चीज़ें भी मैं बताने वाला हूँ। मैं इसकी कुछ सेटिंग्स के बारे में भी आपको बताऊंगा और आखिर में ये भी बताऊंगा कि मैं किस तरीके से उनको यूज़ करता हूँ, क्योंकि कुछ स्पेशल वेज हैं जिस तरह से आपको scalping में बहुत बेनिफिट मिल जाता है। तो वो क्या है ये सब इस वीडियो में आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले मेरे स्क्रीन पर आ जाते हैं। देखिए यहाँ पर मेरा स्क्रीन खुला हुआ है। यहाँ पर देखेंगे तो मैंने एक वॉच लिस्ट बनाई हुई है जिसमें अलग-अलग स्टॉक्स रख रखे हैं। अगर मैं टाटा पावर में सपोज आज scalping करना चाहता हूँ तो यहाँ पर मुझे अलग-अलग ऑप्शंस मिल जाते हैं, बाय सेल के डायरेक्टली मिल जाते हैं, चार्ट खोलने का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ से मैं ये एक चार्ट ओपन कर लेता हूँ। इस बटन को दबाऊंगा, एक चार्ट मेरे सामने खुलकर आ जाता है। अब आपको यहाँ पर कैंडल स्टिक्स दिखाई दे रही होंगी अलग-अलग, और ये चार्ट चल रहा है। यहाँ पर आपको ऊपर नाम दिख जाता है, उसके नीचे उसका प्राइसेस दिख जाते हैं। तो अगर आप scalping नहीं भी करते हैं लेकिन क्विक इन एंड आउट करना चाहते हैं तो भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल साबित होता है। नीचे की तरफ मैंने वॉल्यूम लगा रखा है और यहाँ पर आप चार्ट देख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर मैंने टाटा पावर का चार्ट सेलेक्ट किया हुआ है जिसमें डेली टाइम फ्रेम मैंने सेलेक्ट की हुई है। आप क्योंकि क्विक इन एंड आउट करना है या scalping करनी है तो ज़्यादातर हम बहुत छोटे समय में वो चीज़ करते हैं, तो आप इसको पाँच मिनट का कर सकते हैं। आप चाहे तो यहाँ से और भी चीज़ें बदल सकते हैं, one minute, two minute, three minute, four minute, सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएगी। देखिए यहाँ पर टाइम फ्रेम जो है बदल गई है, पाँच मिनट के हिसाब से हो गई है, यहाँ पर भी दिखाई दे रहा है। अब इसमें यहाँ पर आपको एक बटन मिल जाएगा स्कैल्पर का, जिसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ आपके सामने एक फ्लोटिंग विंडो आ जाता है इस तरीके से, जिस पर आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर उसका नाम लिखा हुआ है, नीचे सेल और बाय के बटन मुझे मिल जाते हैं और यहाँ से मैं क्वांटिटी सेलेक्ट कर सकता हूँ, एक लेनी है, दो लेनी है, तीन लेनी है, वो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और इस फ्लोटिंग विंडो को मैं कहीं पर भी रख सकता हूँ। अब scalping की एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि आप क्विकली ट्रेड ले और क्विकली ट्रेड एग्जिट कर सकते हैं। मीन्स यहाँ लिमिट प्राइस वगैरह ऑप्शन नहीं है, केवल बाय सेल एंड क्वांटिटी का ऑप्शन आपको दिया गया है। मैं कितनी भी क्वांटिटी यहाँ पर जो है फटाक से डाल सकता हूँ और चाहे तो एक क्वांटिटी के साथ भी कर सकता हूँ। अब देखिए इस फ्लोटिंग विंडो पर दोस्तों आप यहाँ पर एक ही क्लिक में सेल या बाय कर सकते हैं ईजिली। अगर देखिए टाटा पावर में यहाँ पर खरीदना चाहूँ तो एक क्वांटिटी मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर ली, एक चाहूँ, दो चाहूँ, तीन चाहूँ, मैं यहाँ पर डाल सकता हूँ। मैं फिलहाल एक करके आपको बाय करके दिखाता हूँ। ये मैंने बाय का बटन दबा दिया और आप देख सकते हैं कि ऑर्डर सबमिट हो गया, ऑर्डर एग्जीक्यूट हो चुका है। ये देखिए तीन चीज़ें यहाँ पर आ जाती है, आप चाहें तो इसे क्लोज कर सकते हैं। अब ये जो आप ब्लू लाइन एक देख रहे हैं यहाँ पर, ये ब्लू लाइन मुझे बता रही है कि मैंने यहाँ पर जो है ऑर्डर एग्जीक्यूट किया था। इस पर आपको और बटनें मिल जाती है, आप चाहें तो देखिए रिवर्स कर सकते हैं पोजीशन को, आप चाहें तो क्लोज कर सकते हैं इस पोजीशन को यहाँ से ही, और आप चाहें तो यहाँ से सेल करके भी पोजीशन क्लोज कर सकते हैं। एक और सेटिंग आप देखेंगे यहाँ पर, अगर आप जाएंगे सेटिंग के टैब पर तो आपको यहाँ पर ऑर्डर्स पे चले जाना है और यहाँ से आप जो है सिलेक्ट कर सकते हैं कि आपको इंट्राडे के लिए ख़रीदना है या ओवरनाइट के लिए ख़रीदना है। अगर आप होल्ड करना चाहते हैं तो आप ओवरनाइट पे सिलेक्ट कर सकते हैं या फिर आप इंट्राडे पर सिलेक्ट करके जो है scalping कर सकते हैं। आप एक और चीज़ कर सकते हैं कि आप यहाँ से सेटिंग्स में जा सकते हैं। सेटिंग्स में जा करके आपको जाना है ट्रेडिंग के अंदर, और ट्रेडिंग के अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पर एग्जीक्यूशन जो है उसको ऑन कर सकते हैं।
हो सकता है कि एग्जीक्यूशन आपके इसमें बंद हो तो फिर यहाँ पर थोड़ी सी मुश्किल होगी। तो आप जब भी चाहें यहाँ पर जाइए, ट्रेडिंग में जाइए और इस एग्जीक्यूशन को ऑन रख दीजिए, तो आपका काम और ज़्यादा आसान हो जाता है। अब देखिए मेरी पोजीशन का लाइव पैनल यहाँ पर चल रहा है। आप चाहें तो वेट कर सकते हैं, आप चाहें तो डायरेक्टली यहाँ से क्लोज भी कर सकते हैं। अभी मैं थोड़ा सा वेट करूँगा और आपको दिखाऊंगा कि और भी क्या फीचर्स इसमें मिल जाते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर मल्टी विंडो लेआउट बना सकते हैं, जैसे कि ये यहाँ पर देख रहे हैं आप बॉक्स। तो मान के चलिए यहाँ पर मैं क्लिक करके दो विंडो लगाना चाहूँ तो ये दो विंडोज़ मैंने यहाँ पर लगा दी। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर टाटा पावर के दो विंडोज़ आ चुके हैं। अब इसमें मुझे कोई और चीज़ चाहिए, निफ्टी फिफ्टी चाहिए मान के चलिए, तो मुझे बस यहाँ पर टाइप करना है, इस बॉक्स को सिलेक्ट करना है और मैं टाइप करूँगा और ये देखिए यहाँ पर आ जाता है। आप चाहें तो ये इंडेक्स यहाँ पर फिट कर सकते हैं। अब अब आप देख रहे हैं कि यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी आ चुका है, लेकिन टाटा पावर अभी भी मेरे फ्लोटिंग विंडो के ऊपर दिख रहा है। तो आपको क्या करना है, बस चार्ट सेलेक्ट करना है जिसको भी आप यहाँ पर देखना चाहते हैं फ्लोटिंग विंडो पर, और रिफ्रेश का बटन दबाना है। रिफ्रेश का बटन दबाते ही यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी आ जाता है। अब बिकॉज ये इंडेक्स है, जब हमने टाटा पावर में देखा था तो यहाँ पर आपको देखिए बाय और सेल का बटन बस दिख रहा था, लेकिन इंडेक्स में क्योंकि आप यहाँ पर सिर्फ खरीद बेच नहीं सकते हैं तो आपको यहाँ पर और भी ऑप्शन मिलते हैं, जैसे A T M, highest O I, most traded और डेल्टा, ये सारे ऑप्शन आपको यहाँ पर प्रोवाइड किए जाते हैं। अब देखिए अगर मैं यहाँ पर बाय और सेल पर क्लिक करता हूँ या फिर हाईएस्ट ओ आई पर क्लिक करता हूँ and based on my bullish view and expiry, मुझे यहाँ ये दिख रहा है कि सबसे ज़्यादा open interest किस निफ्टी फिफ्टी के कॉन्ट्रैक्ट में है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं सारे कॉल ऑप्शंस आपको दिखाई दे रहे होंगे। अगर आप चाहते हैं कि भाई आप पुट ऑप्शन खरीदना है तो आप यहाँ पर ये देखिए मार्केट व्यू का बटन मिलता है, आप इसको बुलिश से बेयरिश कर दीजिए, सारे पुट ऑप्शंस आपको दिखाई देंगे, वो भी आप यहाँ से बाय कर सकते हैं। और आपको सिर्फ इसके बाद ये चार्ट का बटन दबाना है और देखिए यहाँ पर पुट का ऑप्शन आ जाता है। तो आप देख सकते हैं मैं इसके चार्ट को सिलेक्ट करता हूँ और आप देख सकते हैं कि इसका चार्ट लोड हो गया है। अब जैसे मैं कोई भी चार्ट यहाँ पर सिलेक्ट करूँ तो यहाँ पर उसका चार्ट लोड हो जाता है। बाईस हज़ार पाँच सौ हमने सेलेक्ट किया था, यहाँ पर देखिए उसका चार्ट लोड हो जाता है। और जैसे ही मैं यहाँ पर बाय और सेल का बटन दबाता हूँ तो यहाँ पर इसकी scalping का विंडो मेरे सामने ओपन हो जाता है। यहाँ से मैं सेल या बाय डायरेक्टली कर सकता हूँ। और क्वांटिटी आप देख सकते हैं यहाँ पर फिफ्टी मिनिमम हमें करनी होती है, तो वो यहाँ पर ऑलरेडी डली हुई होती है। और सेम ही तरीका होगा, सेल या बाय एक एक क्लिक पर कर सकते हैं। इसमें भी आप मल्टीपल विंडो ओपन करके फ्लोटिंग स्कैल्पर को रिफ्रेश करके रिस्पेक्टिव पोजीशन ले सकते हो। अब हम हमारी पुरानी पोजीशन को देखेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अभी भी हमें लॉस हो रहा है। मैं इसका व्यू चेंज कर देता हूँ और हम देख सकते हैं यहाँ पर अभी भी पच्चीस पैसे लॉस चल रहा है। इसको मैं क्लोज यहाँ से बहुत ईजिली कर सकता हूँ। क्लोज पोजीशन का बटन जैसे ही मैं दबाऊंगा तो यहाँ पर मैं क्लोज का बटन दबाऊंगा और क्लोज पोजीशन कर दूंगा। तो देखिए यहाँ पर position close request send successfully, ये हमारा जो है एग्जीक्यूशन हो चुका है और यहाँ से वो ब्लू लाइन भी हट जाती है। तो ये था दोस्तों धन के ऊपर scalping करना। अब ये क्विक बायर्स और सेलर्स जो होते हैं या फिर जो scalping करते हैं उन सभी के लिए हेल्पफुल होगा। अगर आपका कोई फीडबैक है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you.